दोस्तों, इस समय मैं देखता हूं कि गाड़ी के चेकिंग के नाम पर लोगों का दोहन हो रहा है, लोगों को ज़्यादा परेशान किया जा रहा है। चेकिंग होनी चाहिए, ज़रूरी है, लोगों को ट्रैफिक का नियम भी फॉलो करना चाहिए। जो लोग फॉलो नहीं कर रहे हैं उनको फ़ाइन भी पे करना चाहिए, उनका चालान भी होना चाहिए, लेकिन चालान नियम से होना चाहिए, किसी व्यक्ति को परेशानी कर नहीं होनी चाहिए। लेकिन पुलिस वाले क्या करते हैं कि अगर किसी को चेकिंग के लिए पकड़ लिए हैं तो उसे बेवजह प्रताड़ित करने का काम करती है ट्रैफिक पुलिस। तो दोस्तों आइए समझते हैं कि ट्रैफिक पुलिस अगर आपको पकड़ रही है तो आपके क्या राइट्स होते हैं, उसके नियम कानून क्या हैं, आइए इस विषय में बात करते हैं। तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम Om Prakash Shandilya है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Shandilya school of law. दोस्तों सबसे पहली बात, अगर किसी भी ट्रैफिक पुलिस ने आपकी गाड़ी को रोका है और आपकी चेकिंग करना चाहता है तो सबसे ज़्यादा मैंडेटरी ये है कि वह ट्रैफिक पुलिस अपनी यूनिफॉर्म में होना चाहिए, तभी वह आपका चालान काट सकता है। अगर वह व्यक्ति अपने यूनिफॉर्म में नहीं है तो आपका चालान नहीं काट सकता। और दूसरा रूल जो है वह यह है कि कोई भी ट्रैफिक पुलिस आपकी चाबी नहीं निकाल सकता है। होता क्या है, लोग चेकिंग लगाए रहते हैं, ट्रैफिक पुलिस वाले भी चेकिंग लगाते हैं, रास्ते में चेकिंग लगाते हैं, गाड़ी रोकने के बाद खट से चाबी निकाल लेते हैं। ये बिल्कुल इलीगल है। कोई भी पुलिस अधिकारी अगर चेकिंग कर रहा है या ट्रैफिक पुलिस वाला है या कोई अन्य पुलिस वाला है तो वह आपके वह किसी वाहन की चाबी नहीं निकाल सकता है। आपको रोके, आपसे सारे कागजात मांगे, आप दिखाएं, और अगर आपने हाँ आपने कोई ट्रैफिक रूल तोड़ा है तो आपका चालान कर दे, लेकिन ये नहीं है कि ज़बरदस्ती आपकी चाबी निकाल ले या आपसे गाली गलौज करे या आपको अरेस्ट करने की धमकी दे। तीसरा नियम अब समझिए, तीसरा नियम यह है कि कोई भी ट्रैफिक पुलिस आपको अरेस्ट नहीं कर सकता है। कोई भी ट्रैफिक पुलिस आपका इतना ही कर सकता है कि आपने ट्रैफिक रूल तोड़ा है तो आपका चालान काट सकता है, लेकिन आपको अरेस्ट नहीं कर सकता है। ऐसा नहीं है कि आपने आपने हेलमेट नहीं लगाया जा रहे हैं और आपको ट्रैफिक पुलिस ने रोका, या तो बदतमीजी की चाबी निकाली आपकी, चाबी नहीं निकाली है तो यूनिफॉर्म में नहीं है तो भी दिक्कत है। और अगर कह रहा है कि तुमको अरेस्ट कर लेंगे, फाइन पे करो नहीं तो तुमको अरेस्ट कर लेंगे, तो ये बिल्कुल पूरी तरह से इलीगल है। कोई भी ट्रैफिक पुलिस वाला आपको अरेस्ट नहीं कर सकता है। दोस्तों अगला नियम जो है वह सबसे महत्वपूर्ण नियम है, जब भी चेकिंग लगाई जाती है अगर वहां इलीगल वसूली करनी होती है तो वहां सिपाहियों को लगा दिया जाता है इलीगल वसूली करने के लिए कि आप जाइए, आप चालान मत काटिए, थोड़ा बहुत इधर उधर करके और आप मामला निपटा लेंगे, थोड़े बहुत पैसे लेकर मामला निपटा लेंगे। तो दोस्तों सर्वप्रथम तो आप ये जानिए कि अगर आपका चालान कटा है तो आपको अगर वहाँ तुरंत पेमेंट आप नहीं कर रहे हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं तो ऑनलाइन चालान कटता है, या अगर कोर्ट में चला जाए तो वहाँ कोर्ट से आप निपटा सकते हैं चालान का मामला, आपको तुरंत चालान देने की ज़रूरत नहीं होती है। और अगली बात, कोई भी सिपाही अगर सौ रुपये से ज़्यादा का चालान है तो कोई भी सिपाही ना सौ रुपये से ज़्यादा चालान काट सकता है, ना आपको सौ रुपये से ज़्यादा चालान आपसे ले सकता है। अगर सौ रुपये से ऊपर का चालान है तो एएसआई होगा या और जो उससे बड़े अधिकारी होंगे वही आपका सौ रुपये से अधिक का चालान काट पाएंगे, वही आपका सौ रुपये से अधिक ले पाएंगे। कोई भी सिपाही पैसा नहीं ले पाएगा, सौ रुपये से अधिक का चालान ना काट सकता है ना ले सकता है। और अगर एएसआई या एसआई द्वारा ही चालान काटा गया है तब भी आपको मैंडेटरी नहीं है कि वहीं तुरंत आप चालान की फीस देकर आएँ। आपने चालान, आप कह दीजिए सर चालान काट दीजिए, मैं ऑनलाइन जमा कर दूंगा, कोर्ट में जाकर जमा कर दूंगा, आपको वहां पैसे देने की ज़रूरत ही नहीं है। दोस्तों अगला जो नियम है वो यह है कि अगर पुलिस वाले आपका पॉल्यूशन सर्टिफिकेट, जैसे आपके पास सारी चीज़ें कंप्लीट है, आपके पास सारी व्यवस्थाएं हैं, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, आपके पास इंश्योरेंस है, गाड़ी का कागज़ है, हेलमेट लगाए हुए हैं आप, आपके साथ सारी व्यवस्थाएं फिनिश है, तब अगर आपको फंसाने के लिए कोई भी ट्रैफिक पुलिस वाला या अन्य पुलिस वाला आपसे पॉल्यूशन सर्टिफिकेट मांग रहा है कि लाइए पॉल्यूशन सर्टिफिकेट दीजिए, तो आपको पॉल्यूशन सर्टिफिकेट उनको नहीं देना है, क्योंकि उनका राइट ही नहीं है पॉल्यूशन सर्टिफिकेट मांगना। पॉल्यूशन सर्टिफिकेट सिर्फ आरटीओ देख सकता है या आरटीओ का कर्मचारी चेक कर सकता है, आरटीओ का ऑफिसर चेक कर सकता है। अन्य कोई भी पॉल्यूशन सर्टिफिकेट चेक करने के लिए किसी भी व्यक्ति को अथॉरिटी नहीं है, किसी भी पुलिस वाले को अथॉरिटी नहीं है। तो दोस्तों सबसे पहले आप ट्रैफिक रूल्स का पालन कीजिए, हमेशा हेलमेट लेकर निकलिए, सारे रूल्स को फॉलो कीजिए और साथ ही चेकिंग के नाम पर अवैध वसूली से भी अवेयर रहिए, अपने अधिकारों को समझिए, इन सारे पॉइंट्स का ध्यान रखिए। अगर ऐसा आपके साथ भी होता है तो आप उनकी वीडियो बनाइए, आप ये बताइए कि ये इलीगल है, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। इसीलिए वह व्यक्ति अगर आप एक बार ऐसा करेंगे तो अगला व्यक्ति इसका शिकार होने से बच सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।